सिनियर स्केंडी स्कूल पीली बंगा की ओननाइन क्लासेज में आप सब बच्चों का स्वागत है प्यारे बच्चेओ आज असी साइत दे रूप वार ते चर्चा करांगे इसतो पहले असी काफी बारे चर्चा काफी दे अर्थ तता तर प्रबाशा ते विचार कर चुके हैं सो काफी काव रूप है उसतो बाद असी अज पड़ रहे हां वार प्यारे बच्चेओ वार बारे जो जुरूरी गलाहन पहला तो वह समझो जो वारवी का रूप ही है, वारवी की एक काव दा कवता दा ही रूप है, पर एक कवता कैसी है, ए ऐसी कवता जिस विच्छ किसे युद्धा, किसे युद्धा वर्नन विस्तारना किता गया हुंदा है, जो ए असी कह सकते हैं, वीर्ता पर पूर एक रचना है, ठीक है, क्योंकि पंजाबी लोक जो हैं, असी जान दे हां, शुरुवात विच्छ ही ए दलेर सन, पंजाबियां दे उत्सा, उनना दी वीर्ता, दे चरित्तर नू पेश करनवारी जेकर कोई रचना है, काव रूप है तो है वार, देखो प्यारे बच्छो मद काल विच्छ या सी खेयर आधकाल तो ही दे वेखियें, ता जो वीर्काव नाषच मंदीत यानि के एक किड़ा काव रूप है, वीर काव रूप है, वीर काव रूप है, सो मदकाल विच वीर काव रूप ना समंदित, जो तेन साइट दे रूप मिल दे हैं, एक ता मिल दे हैं, जंग नामा, जंग नामा, एक असी ना ले सकते हैं, वारदा ही, ते एक गुर बिलास, ग थोड़ी पार्ट पुस्तक विच जंग नामे बारे भी दित्ता गया खास कर जंग नामा सिंगा ते फिरंगियां ते इस तो अलावा वारा था हन ही जिमें चंडी दी वार गुरू गोविन सिंग जी दी रचना है तो जो वार है आज असी वार बारे चर्चा कर दे है एता संव इते समझा गया कि वार की है ओ कावरूप जिस विच किसे युद दा वरन किता गया हुंदा है ते किते न किते यनिके वार कार उपनू पढ़के सड़े मन विच उत्सा ओदा है ठीक है वीर्ता दे पाव पैदा हुन दे हन ठीक है शुर्मगती नार समंदी ते रचना आसी कह सक दे हैं सूर में लोग पढ़ देन उनन दे जस विच गाई गई रचना ही वार है सो पैरे बच्चों पहला वेख दे हैं आसी अर्थ देखो विद्वाना विच मत पेद हन कई अर्थ ले गई हन वार दे सब तो पहला आसी देख दे हैं पैरे बच्चों पाई कान सिंग नबा पाई कान सिंग नबा बारे पाईकान सिंग नबा ने जो इना दा महान करंथ है महान कोश उस विच पाईकान सिंग नबा ने वार शब्द दी जो उत्पती है उस संस्क्रत दे एक शब्द तो मनी है किस तो मनी है? संस्क्रत दे एक शब्द केड़ा शब्द? वरी संस्क्रत दे शब्द वरी ताटू तो मनी है किस तो मनी है वरी ताटू तो वरी यानिके वरीदा की अर्थ होया वरीदा एथे अर्था सी ले सकते हाँ वार करना या वार रोकना वार करना या वार रोकना सो पाईकान सिंग नब अनुसारता एही है कि उन्हान ने जो अपने ग्रंथ महान कोश विचे ए दस्या कि वार शब्द दियुत पति संस्क्रद दे किस ताटूतो होई है वरी ताटूतो नमबर एक गल इस तोलावा आसी देख सकते हैं होर विद्वान जी में प्यारा सिंग पदम दी गल करने आसी प्यारा सिंग पदम प्यारे बच्चों पिछली वीडियो विची मैं थुन देता सी कि ए जो साड़े पंजाबी दे अलोच चकन एना दे नात होनु यादोने चाहिए न वार वारा होनगे उगे पंजाबी दे लेखकन आलोच न एना ने क्रिटिसाइज किता हर रचना नु सो एना बरे जुरूर ग्यान होना चाहिए नहीं प्यारा सिंग पदम है ओ कि आख दियन ओ वार शब्द दे अर्था लई कें दियन कि वार जो शब्द ये वार्ता तो बढ़िया है किस तो बनिया वार्ता तो एथे वार्ता दा अर्थ तुसी जान दे हो वार्ता पाव वार्ता लाप या सी कहते ने वार्ता बात करनी किसे ना गल बात करनी वार्ता किसे दे संद्रव विच गल करनी वार्ता वार्ता लाप सो वार्ता अर्थ लेयन क्यों लेयन एना अनुसार जिमें पुराने समया विचे जो टडी लोग हुन्दे सन या पत लोग सन जो जातियां सन पत या जो टडी लोग हान ओ की कर दे सन? ओ कोई जो किसे युद्ध दावर्नन है किसे सूर में बारे वारता दे रूप विच काव शली वारी रचना गौंदे सन पड़ दे सन यानिके वारता एक तरह दा उस दा बखान कर दे सन वारतक दे रूप विच हाँ उस दी शली पावे काव शली हुंदी सी सो ए अर्थ लेयन प्यारा सिंग पड़म ने भी पहला इस दा ना वारता हो सकदा है वारता ही रहा होए वारता बात या तीरे तीरे फिर एसे दा ना ही एसे रचना दा ना ही कीप है गया होए वार ए रचना किस तरह दी होई कि पट लोग या टड़ी लोग हन और सूर्मिया बारे जो वारता विस्तार नाड़ पेश कर देशन और काव शैली दे रूप वीट पेश कर देशन ते एही वारता गे चलके वार दे रूप वीट विक्षित हो गया इस तोलावा प्यारे बच्चे ओसी जे विस्तार नाड़ चर्चा करी है ता जो प्रीतम सिंहन ए विद्वान ने काफी विस्तार नाड़ वारते चर्चा करी है इना दा लेख है बीर कावदी उत्पती ते विकास इना ने एक लेख लिखिया है ना सुनो वीर बीर कावदी उत्पती ते विकास उस लेख विच प्रीतम सिंह ने वार शब्द लेए कई अर्थदसे हैं building जिमें छी अर्थदसे हैं छी परकार लेएं की वार शब्द किस तो बन्या है ईक तो अर्थे ना ने पाईकान सिंह न अभावाड़ा ही लेए की वार शब्द द्वित्पति किस तो होई है वरीता तू तो यह, कुझा सी प्रमुख एथे वेख देयां कि केड़े अर्थे प्रीतम सिंग सफीर ने ले हन, तो एथे प्रीतम सिंग सफीर नहीं है, ओ एक कवी है, एथे प्रीतम सिंग दी ही गाला ही है, तो प्रीतम सिंग है जो, ओ वरीता तू तो मन देयां, तो वरीता तू दा अर्थ ना ने एवी मन्या की बहादर हुंदा है विरीता तू दा अर्थ की हो गया बहादर वैरी भी इस दा अर्थ सी ले सकते हां या दुश्मन भी ले सकते हां सो कई अर्थ ले जा सकते हैं या फिर ओही की वार करना जा वार रोपना इस तोलावा एक अर्थ होना ने वाहर तो लेया है वाहर दा अर्थ हुन्दा है समूव वार दा अर्थ की हुन्दा है समूव यानि के एक अर्थ की लिया वरीता तू तो ही बनेया है वारशब दूजा अर्थ लेया है वाहर वाहर पाव समूव ऐसे तरह एक अर्थना ने लिया है वर्जना या रोकना वर्जना या रोकना ठीक है यानि के वार शब्द किस तो बनेया है अखे वर्जना तो बनेया है वार वर्जना तो वार बनेया है वर्जना दा अर्थवीन दा रोकना यानि के किसे तावेनू किसे हमलेनू शुरुख् ले ठीका सी मुकाबला कर दें हाँ, सो शायद वर्जने तो ही वार बनिया होवे, एक अर्थ प्रितम सिंग ने ए लिया है, ठीक है, ऐसे तरह एक अर्थ होना ने लिया है, वार शब्द यानिके, वार शब्द दा अर्थ वार वार तो आया है, वार वार यानिके वार वार रि की रचना है इसनों बार-बार गौंदेशन बार-बार सो शायद वार-वार तो वार शब्द बनेया होवे ए वी मन सकदे हाँ उनना ने अपने लेक बीर कावदियत पती ते विकास विछ ए मत दिते हन केड़े एक तावरी ता तू एक वाहर एक वर्जना तो शायद या रुक उनना ने छी अपने विचार दिते हन पंजबा जो विचार है ओ आख दे हन की वार शब्द बार तो बनेया होवे बार यानिके दरवाज्याई बार दरवाज्या होण दरवाज्ये दा की पा क्योंकि जो पाटकवी हुन देशन ओ सूर में जो हुन देशन जो असी इतियास सूर्मियां दे दरवाजियां ते, सूर्मियां दे दरां ते, सूर्मियां दे बारां विच खड़के, बारां देगे, खड़के उना दी जस उना दा गायन करदे सन, ठीक है, सो शायद बार तो ही वार ए रचना पह गई होए, सो ऐसी रचना यानिके पाटकवी की करदे सन, ज जरां बारा मूरे खड़के, सो बार तो शायद वार पर गया होए एक अर्थ एवी लेंदे हैं, ते एक अर्थ असी लेंदे हैं, इस दा समन्द असी राजस्तान नार ही जोड सकते हैं, देखो वार शब्द जो बनेया है, ओ आखदियन की ए शब्द बारे हट, ए शब्द तो बनेया है, इस दी उत्पती कीश तो होई है, बारे हट, हुण बारे हट एक ही चीज है, देखो एक जाती है, असी जे तुसी जमात नोवी यत्वी विच पड़या होए, एक परवार है राजस्तान दा, केशरी सिंग बारे हट ना तुसी सुनिया होणा जोरावर सिंग या परताब सिंग बारे हट, सो ओ बारे हट जाती ना समन्दित इस शब्द दिस मानता किती है कि बारे, बारे हट, इस विच शुरुवाती शब्द आया, ओ आया बार हट, हट मना होंदा है कि ते ने किते यासी हट कर लेनी, जिद कर लेनी, सो बारे हट दा भी की होया, एवी कि यहां पर भी देंग मिले कोई इनाम मिले सो जिमैं 122 इसी रत्ना जाण देवी आजी में 13 सोर्थे उना ले लिखे सन जिस विच उना ने मेवाड महराणा नू दिल्ली दरबार विच जानतों रोक्या सी तो उस गल्दी पुष्टी कर दिये कि किते ना किते ए 12 हट ना दी जाती वी की कर दी सी जो आसी कह सकते है सूर्मया लई ओना लई गीत गवन दी सी ताकि ओना नू खोर उत्सा आवे ठीक है सो एक असी एवी अर्थमान सकते है कि वार शब्दी उत्पती किस तो होई है पियारे बच्चेओ तो बार है हट बार बार तो ता वार हो गया ते हट हट पाव असी कह सकते है जिद यानि के ए ऐसी रचना सूर में दे दरा मुरे खड के गांदे सन ते बदले विच इनाम प्राप्त कर दे सन ए सन प्रीतम सिंग दे विचार खोड ऐस तो अलावा दो होर मैं विचार थो विचार तुसी होर वेख लगो तो एस जो विडियो विच असी सिर्फ अर्थ ते प्रभाशा बारे ही चर्चा करांगे तत हन जो वार दे ओ असी अगले लेक्चर वी चर्चा करांगे एक पंजाबी दे खोर लोगतारा कभी होए हन वन जारा सिंग वेदी वन जारा सिंग वेदी वन जारा सिंग वेदी जान दे सन, किसे जंग नू लड़न जान दे सन, ता एना दिया मामा एना दे सिर्तों की कर दिया सन, वारने कर दिया सन, एना दे सिर्तों बलामा अपने सिर लेलें दिया सन, ते उस समय वारने कर दे समय एजो रीत किती जान दी सी, उस समय फिर एक लोक काव बोले आ जान दा स यानिकि उसमें जो गीत गाये जान देशन उन्णा नू वार ने क्या जान दा सी ते शायद एसे वार ने दा ही अगे चल के परिवर्तित रूप की बन गया होवे वार सो वणजारा सिंग वेदी दा भी असी एथे एक विचार ले ले लिया खेर वणजारा सिंग वेदी दा विचार किते ना किते एना दे छेतर नाड़ी समंदीता है क्योंकि एना ने जादा तर पंजाबी लोग तारा बारे ही चर्चा करी है तो लोग काव रूपा बारे चर्चा करी है तो उन्ना नाड़ी एना ने समंद एथे जोड दिता है इना ने कीमन ने वनजारा सिंग वेदी ने वारशब्दी उत्पती वारने काव रूप तो होई है यानि के मामा की कर दिया सन अपने पुत्ता दे सिरा तो वारने करके उस समय गीत उचारे जान दे सन इस तो अलावा प्यारे बच्चो अंतम जो सीक परभाशा हो वेख लें दे हाँ उवेख ने हाँ डाक्टर रतन सिंग जग्दी दाक्टर रतन सिंग जग्दी इना ने जो विचार करें प्यारे बचों एक एथे होर त्यान देनी ओगल है वार शिर्फ युद विर्तांत वारी ही नहीं हुंदी वार अध्यात्मक भी हो सकती है सो एथे सानू दोहां गलनाते विचार करके फिरी प्रबाशाते असी पहुंच देयां केड़ी की वार एकता युद विर्तांत यानिके युद नार समंदी ते एक अध्यात्मिक वारा जो गुरु गरंसा विच्वी मिर्दियां हन या पाई गुर्दास जी दियां जो असी उ नायक दी क्योंकि इस विच कोई एकता नायकता हो गई सो नायक दी जो परशंशा है नायक दी परशंशा ओ युद दे संधरविच किती यानिके ओस नू वदा चड़ा के ओस दी वीर्ता ओस दे बल नू इस तरह पेश किता यानिके किते ने किते ओस दी वड़ियाई प्रशंशा किती जान्य दी, किस दी नायक दी, युद्ध दे परसंग वीच, तो एक ता ए गलमन दे हम, हाँ, उन्हाने ए मन्या है, अगे दस्या है, कि हाँ, इस वीच जो नायक ते प्रतिनायक, यानि कि जो खलनायक है, प्रतिनायक, ठीक है? दोहां दा इस परकार नायक ते परतिनायक दी जो टकर है इना दी आपस विच जो लड़ाई हुंदी है इस टकर दा वर्नन कुछ इस तरह किता जावे कि जो उत्सा बढ़े रचना पुनू पड़ लगया पाठक पड़े ता उस दे मन वीच भी कियावे उत्सा आवे जोश आवे ठीक है तो किते नायक दी परतिनायक दी टकर दा जो वर्नन है ओ इस तरह किता जादा है कि वाता वर्न कैसा बढ़े उत्सा परपूर बढ़े ठीक है हाँ इस तो अलावा एवी असी मन सकदे हा कि जो वार है प्यारे बच्चो इस विच सुखम ते स्थूल दो परकार दे असी टकर या विशे ले सकदे हाँ अध्यात्मिक जो विचारा वारा हुन दिया है उस विच जो एटकर हुन दी है ओ सुखम हुन दी है ते जड़ी युद बिरतांत वाली या वारा हुंदियान उस विच ए टकर कैसी हुंदिया स्थूल हुंदिया सो प्यारे बच्चों ए सनवार दे अर्थ ते ए असी इक परबाशा मन सख दे हां सो एथों तक प्यारे बच्चों केरा तुसी याद करो सो तनवा